Welcome to my channel. आप सभी प्यारे प्यारे से लोगों का मेरे चैनल पर ढेर सारा वेलकम है। आज है डे सेवनटीन, तो बात करते हैं आज के मैसेज की। तो आपको बनाना है Universe के साथ connection, और ये connection कैसे बनेगा? ये connection बनेगा खुद को काम करके, खुद को एकदम शांत करके, अपने थॉट्स को शांत करके, और अपने दिमाग से ये बिल्कुल निकाल दें कि हमें अगर कुछ भी पाना है तो उसके लिए हमें बहुत सारा हार्ड वर्क करना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप ऐसा सोचोगे कि आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा तो फिर लाइफ आपके सामने ऐसे ही सिचुएशन लेकर आएगी कि आपको आसानी से कुछ भी नहीं मिलेगा। हर चीज़ आपको हार्ड वर्क करने के बाद ही मिलेगी। कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स की जो सॉल्यूशन होते हैं ना, वो ठीक हमारे सामने होते हैं, या फिर किसी चीज़ को हम ढूंढ रहे होते हैं इधर-उधर और वो चीज़ ठीक हमारे सामने होती है, तो वो हमें क्यों नहीं मिलती? क्योंकि हमारा दिमाग शांत नहीं होता, हमारा मन शांत नहीं होता। हमें ऐसा लगता ही नहीं है कि कोई काम इतनी आसानी से हो सकता है या फिर कोई भी चीज़ इतनी आसानी से हमें मिल सकती है। इसीलिए हम उसे आसान तरीके से ढूँढने की जगह ना उस काम को खुद ही मुश्किल तरीके से करना शुरू करते हैं। हम सोचते ही उसको ऐसे हैं कि ये बहुत मुश्किल है और इसको आसानी से तो सॉल्व कर ही नहीं सकते हम। खुद को काम रखने का फ़ायदा क्या होता है? जब आप खुद को शांत रखोगे ना, तो कई बार ऐसा होता है कि आपको किसी काम करने के लिए खुद ब खुद इम्पल्स आ जाएगा, ठीक है? कोई थॉट आपके दिमाग में आ जाएगा कि अच्छा चलो इससे बात कर लेते हैं, ठीक है? इस इंसान को एकदम से लगता है ना चलो इसको कॉल कर लेते हैं। सिंपल, सिर्फ इतनी किसी से बात करने से ही आपका काम हो जाता है। कई बार ऐसा होगा कि आप किसी और से बात कर रहे हो और वो आपके मन की बात कह देता है जिसका आप जवाब ढूंढ रहे हो, जो कोई भी काम आपको जो परेशान कर रहा है, जिसको आप ठीक करना चाह रहे हो, वो कोई चुटकियों में ऐसे हल निकल आते हैं उसके। लेकिन तब जब आप भरोसा करते हो और सिर्फ और सिर्फ सॉल्यूशन पे फोकस करते हो, जब आप सॉल्यूशन ढूँढने की कोशिश करते हो, वो भी खुद को शांत रख के, उसमें आपने कोई उसके लिए वो नहीं डाल रखी है कि मुझे बस कल तक ही चाहिए इसका जवाब, या फिर मेरा काम ये आज शाम तक ही ठीक हो जाना चाहिए। पता है हमारे अंदर इतना शोर होता है कि हम अपने मन की बात सुन ही नहीं पाते। तो सबसे पहले ये जो हमारे अंदर का शोर है ना, इसे शांत करने का सबसे बेस्ट तरीका है मेडिटेशन। सबसे बेस्ट, इसका कोई और सब्स्टिट्यूट है ही नहीं। पूरे दिन में, पूरे दिन में पाँच मिनट, बस पाँच मिनट से शुरू करो। कभी भी जब आपका मन करे ना, और कुछ नहीं सोचना कि कैसे करना है मेडिटेशन, हमें नहीं आता है, कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। बस आंखें बंद करनी है और बैठ जाना है और फोकस करना है सिर्फ और सिर्फ अपनी सांसों पर कि वो कैसे अंदर जा रही हैं, कैसे बाहर आ रही हैं, उनके बीच में कितना गैप है, जब वो अंदर जा रही हैं तो हमारे अंदर कैसा फील दे रही हैं। बस आपको उस पर ध्यान रखना है। और अगर कोई थॉट आ भी रहा है ना, कोई बात नहीं, जो आ रहा है ना उसको बिल्कुल बिल्कुल एक मूवी की तरह देखते रहो। खुद उसमें कोई दिमाग नहीं लगाना, खुद से कोई क्वेश्चन आंसर नहीं करने। कोई चीज़ आपके मन में आ रही है उसको बिल्कुल एक मूवी की तरह देखो, पिक्चर चल रही है, देखते रहो आराम से, पाँच मिनट बैठो, आंखें खोल लो। शुरू में आपको ऐसा लगेगा कि इससे हमारा क्या कनेक्शन होगा, पर आप इस तरीके से ही Universe से बात करना सीख जाओगे। आपका और Universe का connection इतना मजबूत हो जाएगा कि आपको फिर कुछ भी करने के लिए हार्ड वर्क की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई लंबी चौड़ी प्लानिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको खुद ब खुद बैठे बैठे ही दिमाग में ही आ जाएगा कि अच्छा आज ये करना है। एकदम से थॉट आएंगे रैंडम, फिर आपको लगेगा ओके, और वो करते ही आपके सारे काम होते चले जाएंगे बिना किसी मेहनत के, बिना किसी एफर्ट के। लाइफ इतनी ब्यूटीफुल लगेगी, इतनी ईजी एंड एफर्टलेस लगेगी। आपको गाइड करने के लिए Universe होगा आपके साथ। लाइफ को ईजी बनाओ, एकदम ईजी। चीज़ों को कंट्रोल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, काम खुद ब खुद होने लगेंगे। बस खुद को शांत करना है और थोड़ा सा थोड़ा सा मेडिटेशन करना है, बस।